कि यह क्वेश्टन से स्टाट पर रहा है रोलिंग वाले क्वेश्टन में इसमें तीन अबजेक्ट है ना स्फियर है डिस्क है और रिंग है तीनों के टेंजिंसियली फोर्स लगाई गई है तॉप्मोस्ट पॉइंट पर कंपेर करना है इनके लीनियर एक्सेलरेसं को और कौन से अबजेट के सेंटर आफ मास्का जादा एक्सेलरेसं होगा इसमें लेकिन जो सर्फेस है इनको रखा गया है वह क्वेश्टन में यहां पर स्मूथ दिराख आपको विडाउट फ्रिक्षिन की सर्फिस लिए तो विडाउट फ्रिक्षिन वाली सर्फिस अगर और यह नॉर्मल और एमजी कैंसल आउट कर जाएंगे वर्टिकल डिरेक्षिन के होने की वेज़े से तो तीन ही अब्जेक्स में ग्रेविटी की फोर्स और नॉर्मल रियक्षिन की फोर्से से बैलेंस एन इकुल टू एमजी तो जो भी अनबैलेंस फोर्स है वो तो इन दोनों एक्वेशन को अगर हम स्फियर के लिए अप्लाई करें तो नॉर्मल और एमजी के बैलन्स होने के बाद सिर्फ कैपिटल एफ वाली फोर्स बची तो कैपिटल एफ इकुल टू मास आप दिस अब्जेक्ट इन्टू एक्सेलरेशन आप सेंटर आफ मास यहा कालने के लिए टॉर्क डिवाइड़ वाली एक्वेशन लगाएंगे तो टॉर्क अबाउट सेंटर आफ मास अगर कैलकुलिट करें तो फर्स्ट केस में सेंटर आफ मास से जो एप्लाइड फोर्स एफ है उसका परपेंडिगुरर डिस्टिंस रेडियस ओफ स्फियर आर के इक्वल सो टॉर्क एफ मल्टिप्लाइड बाई कैपिटल र इक्वल टू स्फियर का उसके सेंटर आफ मास वाली एक्सेस के बाउट हम मुमेंट आफ इनर्सी है जो कि टू अपन फाइफ एमार स्क्वेर मल्टिप्लाइड बाई अलफा यहां से अलफा की वैली निकालोग स्फियर के केस में इस इक्वल टू फाइफ डिवाइड़ बाई टू एमार और टॉर्क की डिरेक्शन अगर हम देखें मतलब उसका सेंस चेक करें अगर तो टैंजेंट के लोंग जो फोर्स लगा रहे है राइट साइड डिरेक्शन में इसकी टॉर्क रिलेटिव तू Hang沒有 कार जाओ जाओ धाइगा इस पूरे वरकिंग में जो वरकिंग हमने स्फियर के लिए करी है यही वरकिंग किया परके अइगा जिसका जाधा moment of inertia उसका जाधा होगा alpha तो उसका कम होगा alpha तो उत्ताइज रहेगा तो क्या यह कह सकते है कि center of mass की acceleration तीनो cases में same आएगी यह सर alpha में फरक आएगा ना तीनो cases में center of mass का acceleration f pi m के बराबर ही होगा तो क्योंड मोमेंट of inertia का कोई involvement नहीं है टॉर्क वाली एक्वेशन में moment of inertia की involvement है जिसकी वज़े से angular acceleration की values differ कर जाएगी even torque भी same आएगा because radius same है तो force into distance torque same है but disk में moment of inertia center of mass के about half mr square रखोगे into alpha और ring वाले case में भी same torque आएगा but moment of inertia ring वाले case में हो जाएगा mr square into alpha तो alpha ring वाले case में बन जाएगा f divided by mr clockwise direction में डिस्क वाले case में alpha की value बन जाएगी 2f divided by mr clockwise direction में अब आप यह बताओ ठीक है इससे clear होगा कि सबसे ज्यादा अलफा किसका आ रहा है इसमें सब्सक्राइब इन तीनों ऑब्जिक में सबसे ज़्यादा एंग्विल एक्से रिजल्ट सामने रखे होगे स्फियर 2.5 आ रहा है 5 by 2 मतब 2 एक और उसके बाद डिस्क का है और लास्ट में पर रिंग का मुमेंट ओफ इनर्शी और उसका alpha एक बात यह बताओ इन में से कौन सा केस रोलिंग विदाउट कोऊंसे वेल्यू बढ़ी हो रही है इस मेंसे एंटर खोलिंग विदाओ श्लेपिंग का है पर एनिग जादा नरे रही है यह तर्ड केस रोलिंग विदाव थीज्स्ट में क्या है कौन सी चीट ज्यादा आरी है दिंग के सथी श्लिछ सब्सक्रेंग रही तो इसमें भी डिस्क स्लिप कर जाएगा पीछे की तरफ तो इसमें भी बॉडी स्लिप कर जाएगी नेकिन थर्ड वाले में अगर आप देखोगे ना प्योर रोलिंग तो ए सेंटर आफ मास की वैल्यू आर अलफा से मैच कर रही है इसका मतलब यहां पर रोलिंग होना चाहिए मतलब पॉसिबिल्टी है इसमूद सर्फेस पर प्रियर रोलिंग की एक पॉसिबिल्टी साब ने दिख रही है मुझे तो अगर आप टैंजिंट के लॉंग फोर्स लगाते हो तो वो इसमूद सर्फिस पर प्योर रोलिंग नहीं कर सकते सिलिप कर जाएंगे इनके pure rolling करने के लिए friction नेसेसरी होना चाहिए, without friction, sphere और disk pure rolling नहीं कर पारे, but ring बिना friction के भी pure rolling मुसलब कर सकता है, अगर force उसके tangent पर लगाई जाए, वो भी topmost point पर, तो ये इसके outcomes यहाँ पर लिख दिये गया है, जैसे पहले दिखे गया थे, acceleration of center of mass के अगर हम बात करते हैं, object की तो वो independent है, type of object का, तब sphere, disk और ring यो तीनों का सेम आंसर आया था, angular acceleration की जो value है, वो depend करती है, कौन सा type of object आप ले रहे हो, that means indirectly उसके moment of energy आप लोगा, और एक, so table 24 of position and magnitude of the force and the type of object, it is possible to have rolling without slipping, even in the absence of friction force, अधर ये third number वाला point, ring को consider करके लिखा गया है, कि बिना friction के भी हम rolling without slipping कर सकते हैं, possibility है उसकी, तो पंपलसर ही नहीं है, बट possible situations में से है ये भी, एक और example है, यहाँ पर, पट इस question में roughness है, friction है नीचे, sufficiently rough, मतब ये तीनों objects प्योर रोलिंग मोसन में जाएंगे, अब ज़र आप compare करके बताएं कि इसमें से किसका alpha जादा आएगा, पिसला वाला बिना friction के था, ये वाला with friction है, ground पर proper friction है, मतब तीनों object प्योर रोलिंग मोसन में जाएंगे, ये दे रखा आप question में कि तीनों के तीनों प्योर रोलिंग करेंगे इसमें, तो आप पहले वाले में friction किस तरफ दिखाऊगे आप sphere वाले में, अगर हमें direction दिखानी हो friction की तो भी किदर दिखाएंगे, इसके पीछे भी discuss राइकें साइड, और सेकेंड वाले में भी right side friction लगेगा, हम तीसरे में भी मान लेते हैं, हम तीसरे में भी friction को मान लेते हैं, होगा कि नहीं होगा पता निए, बट मैं तीनों cases में friction को forward assume कर रहा हूं, assume कर रहे हैं कि तीनों cases में friction forward आएगा, और अब equations क्या बनेंगी, तो first sphere के case में applied force capital F, और ground से जो friction लग रहा, दोनों same directions में है, तो capital F plus small f total force बराबर mass into center of mass की acceleration equation बन हो गई, center of sphere की about torque calculate करेंगे, और ज़रा इसको ध्यान से देखना, जो applied force F है, उसकी torque center के about clockwise आएगी, जबकि जो ground पर friction दिखाया जा रहा है, उसकी torque center के about अगर आप calculate करोगो तो यह anticlockwise जाएगा, तो torque वाली equation में capital F into center से उसका distance R, clockwise torque हो गया, minus friction का anticlockwise torque, total torque हो गया, equal to moment of inertia center of mass के about 2 by 5 mR square into alpha second number की equation, और क्योंकि यह rolling without slipping question में कहा जा रहा है हमे, तो हम एक तीसरी equation यहाँ पर यह बनाएंगे, a center of mass is equal to R multiplied by alpha, इन तीनों equations के basis पर अब आप alpha की value solve करके लाओ कितनी आएगी, तीनों से, तीन चीज़े solve करनी है, इन तीनों equations को simultaneously solve करके बताना है कि a center of mass कितना आएगा, alpha की क्या value आएगी, और जो friction लग रहा, वो कितने amount का लग रहा है, यह तीनों चीज़े solve करनी हैं इसमें से, वेट कर रहें तुमारे answers का बताओ, इन तीनों equations को simplify करके, जिसका भी answer आजे, बूल सकता है, जिसका भी answer आजे, कोई भी एक answer अगर आगया हो तो बता सकते हो, friction आगया हो, alpha आगया हो, ACM आगया हो, कोई भी answer, क्योंकि फ्रिक्शन यहां पर static है, रोलिंग विदाउट स्लिपिंग पड़ा दो आप ध्यान से सुनना, static friction भी एक तरीके से, प्रॉब्लम्स में, अन्नों की तरीके से काम करता है, क्योंकि उसको म्यू इंट्वें तो लिख नहीं सकते, सुभांकर जी, फ्रिक्शन, फ्रिक्शन आड़ा, 3F by 7, स्फियर के केस में, स्फियर वाले केस में, 3F by 7 पॉजिटिव आ रहा है, इसका मतलब आज डिरेक्शन सही माने गई है, और इसके इसाब से फिर एक्सलरेशन, सेंटर आफ मास का जो आएगा, वो 10F upon M आए जाएगा, नेक मिनेट, नहीं, 10F upon 7M, और फ्रिक्शन की, अल्फा की वैल्यू आजाएगी, 10F divided by 7M into R, यह वैली बन जाएगी इसकी, यही आंसर बोल ले थे आप लोग, यह कुछ और आंसर थे, यही है, यही है, ओके फटा-फट करें हैं, जल्दी-जल्दी रहें, क्योंकि मैं जानबूच करके, तीनों प्रॉब्लम से एक साथ करा रहा हूँ, ताकि आपको यह डिफरेंसे भी पता चलते रहे, डिस्क वाले में भी हमारी फर्षT equation से रहेगी, पर्ष侈्क्वेशन में कोई फरक नहीं है डिस्क में, सेकंड एक्वेशन में ही फरक आएगा, और वो भी सिर्फ राइट हैंड साइड पर, मोमेंट आफ अफ इनर्शी है के तर्म में फरक आएगा, तो बाई फाइफ की जगा हाफ हो जाएगा वहाँ पर हाफ एमारे स्क्वेर रेस्ट और सीज बिल्कुल ऐडेंटिकल चलेगी और तीसरे ए सेंटर आफ मास पराबर आर अल्फा इनको भी सॉल्फ करूगे तो अनसर इनके जो आएंगे एसी एकल आफा और फ्रिक्शन के बढ़ाओ स्पीड बढ़ाओ सॉल अलकर मतला बहुत प्रूप स्क्रीच ट्रिक्शन ओर रहा है एक एक थी प्राइब लाइट और एक यह आजाएगा फोर एफ डिवाइद बाइड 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 वाइट र के बराबर इस तीन आंसर सा जाएंगे पॉटा-फट प्राइब लाइड प्राइब एक वेशन नहीं परक नहीं आता है जो तॉर्क वाली एक वेशन से सिर्फ उसमें मोमें अफ इनर्च रिंग में एमरे स्क्वार हो गया बदल गया मोमें इसे में फिक्शन जीरो और अना भी चाहिए था क्योंकि अभी हम लोगों ने इसके पीछे एक वेशन किया था तो बिना फ्रिक्शन के ही जब वो प्यूर रोलिंग कर सकता है तो फ्रिक्शन की नेसेसरी नेसेसिटी नहीं बसती कोई मतलब इस एक्जामपल से आप ये भी समझेगा कि फ्रिक्शन तभी एक्ट करेगा जब उसकी एप्संस में स्लिपिंग या स्केडिंग हो रही हो अगर फ्रिक्शन के एप्संस में ही प्यूर रोलिंग मोशन हो रहा था तो फ्रिक्शन एक्ट नहीं करेगा उसमें और एक बार फिर इसमें कोई भी surprising point नहीं है, static friction है, 0 आ सकते हैं इसकी value, कोई ऐसा problem नहीं, अगर 0 आ रहा friction तो उसको चुपचाप accept करो हंस्ते रस्ते, तो third case में friction 0 आना भी चाहिए था, alpha की value f upon mr के बराबर होगी, और center of mass की acceleration third वाले case में f upon m के equal, यानि अब किसका acceleration ज़्यादा आ रहा बताओ, किसके center of mass की acceleration सबसे ज़्यादा आ रही है, center of mass के, sphere का 10 by 7 f upon m है, disk का 4 f upon 3 m है, और ring का सिर्फ f upon m है, तो तीनों में से सबसे अदा, अगर हम acceleration को compare करें, center of mass की, सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा है, उसके बाद disk है और उसके बाद ring है, similarly alpha के अगर आप order compare करोगों, तो sphere सबसे ज़्यादा accelerate करेगा alpha में भी, फिर disk और फिर ring, provided की radius और mass इनके बराबर रहे हैं, same mass और same radius के लिए गया हूँ, and amount of friction force की अगर हम बात करें, amount of friction force, तो सबसे कम friction force ring के उपर है, 0, उसके बाद अगर हम compare करें friction forces को, friction को बर compare करना हो, कि सबसे कम friction, इसके बाद डिस्क पे f upon 3, मतलब 0.33 है वो, 1 by 3rd of f है, और 3 by 7 आ रहा है, उसमें, 0.4 है, तो रिंग का friction सबसे चोटा है, उसके बाद डिस्क की friction है, और उसके बाद sphere का friction है, इस टाइक के objective questions आते हैं, एक्चुली compare करने वाले, जबकि पिसले वाले case में देखो न, तो alpha सबसे ज़्यादा किसका रहा है, सबसे पिसले वाले case में, अगर आप compare करो, alpha का order, sphere का सबस्क्राइब, इसके आउटकम्स में लिखे हैं, आप रीड कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्तत नहीं है, inclined plane पर rolling motion पर आईए, जो भी question में discussion है, उसका discussion का point में लिखा हुआ है, इसको ध्यान से करना है, क्योंकि इस पे question completion में ज़्यादा है, inclined plane पर बहुँ ज़्यादा questions ह तो फिलाल स्टार्ट करने के लिए हमने object यहाँ पर sphere मारके चले हैं, बाद में जो भी यह working हम लोग करेंगे, इसको generalize कर लोगे, मतलब questions में sphere की बज़ा, ring भी ले सकते हो, disk भी ले सकते हो, cylinder हो सकता है वहाँ पर, तो यह एक illustration है, sphere को ले करके, जो भी working यहाँ पर करेंगे, similar working आप copy कर लेना, for other objects, तो mass और radius इसका दे रखा है, released from the rest है, initially यह rest की state पर दे रखा गया, यहाँ पर question में, और यह भी दे रखा है कि यह rolls without slipping है, यह given है, यह चीज़ question में दी जाएगे, मैंने खाता है 95% ज़्यादा questions ऐसा ही आएगे, अभी गना देखो भी, अभी नहीं हो गया, बताने बच्चा है, तो अगली slide पर चलें, अभी नहीं हो गया, ठीक है, next पर आवच्छे जल्दी से, जो कुछ इसमें तीन चार पार्ट्स हैं, काफी लेन्दी question and discussion, करने के लिए, पहले नंबर के point पर आपको तो इसकी linear acceleration, यानि की center of mass की acceleration बतानी है, और alpha बताना है, पहले पार्ट में, फिर दूसरे पार्ट में magnitude और direction of friction force क्या होगा, ये बताना है, पीसरे में minimum value of coefficient of static friction क्या होगी, third point, और चौथे में velocity बतानी है, इसकी जब ये बिल्कुल bottom point पर आ चुका होगा, चार पार्ट से हैं इसके, तो 1 by 1 अगर start करें देखो, तीन figures हमने इसलिए बनाई है, एक starting वाली point है, और एक जब ये bottom point पर reach करें गया तब की है, हम लोग intermediate point पर इसके free body diagrams को draw करते हैं, forces को, तो perpendicular to the inclined plane as usually mg cos theta जो दिखाते थे, parallel to the inclined plane mg into sine of theta का force, perpendicular to the inclined plane normal reaction force n, और friction force की direction पूछी गई है, इसका मतलब वो unknown है, तो मैं assume करके चल रहा हूँ कि वो up the plane आएगा, ये मेरा assumption है, कि friction inclined plane में ऊपर की तरफ लगेगा, और क्योंकि ये question कह रहा है, कि ये rolling without slipping है, that means कि ये friction हमको static मानना पड़ेगा, और static मानने की वज़े से ही ये एक unknown की तरीके से treat किया जाएगा, यहाँ पर, unknown quantity की तरीके से treat कर रहे हैं, और इसलिए पूछा भी जा रहा है कि friction force कितना होगा, अब इसकी equations बनाओ, तो एक translation की equation, एक equation आप इसके translation वाली बनाओगे, तो translation वाली equation में, down the plane mg sin theta वाली force और up the plane friction वाली force, तो mg sin theta जो की down the plane और minus up the plane friction force, total force पराबर mass into center of mass की acceleration, ACM, फिर इसके rotation की equation में राएंगे, मतलब torque equal to I alpha वाली equation, जिसमें torque हम calculate करेंगे, इसके center of mass के about, जितनी भी forces आपको diagram में दिख रही हैं, इन में से कौन-कौन सी forces ऐसी हैं, जो center of mass के तुरूप पास होते जारी हैं, जिन forces की line वाया center of mass जारी है, नॉर्मल और mg के दोनों components, तो mg cos theta, mg sin theta और नॉर्मल, ये तीनों forces वाया center of mass हैं, जो की center of mass के तुरू नहीं जा रहा है, तो friction की torque आएगी इसमें, so that friction multiplied by the distance r, friction और उसका center of mass से perpendicular distance r, equal to the moment of inertia sphere का 2 by 5 mR square, और multiplied by alpha, ये second equation, अब इसको ध्यान देना, मैंने क्योंकि भी कहा था ना आपसे, कि question में sphere की बज़ाए, अगर हम disk चूज कर लेतें, same problem में, तो सिर्फ second equation में moment of inertia का term बदल जाता यहाँ पर, 2 by 5 mR square की जगह पर हम disk के moment of inertia की value पुट कर रहे होते हैं, और तीसरी equation यहाँ पर, क्योंकि ये rolling कर रहा है, वो भी without slipping कर रहा, यो rolling हो रही है, तो third equation इस basis पर बन जाएगी, ये a center of mass की value बराबर होनी चाहिए, r into alpha की, same process से जो भी पीछे कर रहे थे हैं, अब इससे के साफसे equations बन गई, मतलब ये equations बन गई, अब इनको solve करना हैं में, इन तीनो equations को solve करना है, friction की value निकाल नी है, center of mass की action division निकाल नी है, और alpha की value ये सब कुछ calculate कर रहा है, relatively काफी ऐसान है, equation 2 में से एक r cancel हो जाएगा, और first और second equation को आप directly add कर सकते हो, और इस तो तीनों को अगर आप simplify करते हो, तो मैं answers बता रहा हूँ, आपको क्या answers आने चाहिए, solving 3 equations के बाद, ये center of mass calculate करने के बाद आएगा, 5 upon 7 g into sin theta, friction की value मिलेगी, 2 by 7 mg sin theta, positive friction आ रहा है, इसका मतलब direction सही है, alpha की value मिल जाएगी, 5 g sin theta divided by 7 into r, ये alpha की value, तीनों जो values मिलेंगे, इसे एक बाद cross verification कर सकते हो, खुद से solve पर के भी, simple है, बहुत असान है, first or second, second equation से एक r को cancel कर दो, और जो बचा हुआ, r alpha है, उसको replace कर दो a से, और फिर first or two को add कर दीजे, तो answer सानी start हो जाते हैं, simple है ये, तो मारा a part solve हो गया, जिसमें center of mass का acceleration और alpha पूछा था, बी part भी solve हो गया, magnitude और direction of friction force, तो यानि friction ऊपर के दरफ लगेगा, अब the plane, ये clear हो गया, क्योंकि positive answer आया है, friction का, मतलब direction सही लिथी है, तीसरे part में कह रहा है कि minimum value of coefficient of friction, तो यहाँ पर, आप friction के उस nature का use करो, क्योंकि ये static friction था, तो third part के लिए जो concept लगाने जा रहे है, वो ये, कि any static friction force has to be more than zero, but has to be less than mu s multiplied by the normal reaction, तो यहाँ से हम कह सकते हैं, कि mu s is always more than or equal to the friction value divided by the normal reaction force, और यहाँ से mu s की minimum value निकालने के लिए, हम friction को normal से divide करेंगे, यानि friction divided by the normal reaction, और यह जो normal reaction है, यह equal to mg cos theta के बहरे, बैलन्स कर रहा है, और friction calculate किया गया है, 2 by 7 mg sin theta, तो friction 2 by 7 mg sin of theta, और डिवाइड बै नॉर्मल रिएक्शन force mg cos theta, simplify करेंगे, तो यहाँ से mu की minimum possible value बन रही है, वो हो जाएगी, 2 by 7 of 10 theta, यह इसकी minimum value है, 2 by 7 10 theta, मतलब कि इससे कम coefficient of friction पर rolling without slipping पॉसिबिल नहीं है, ध्यान लखना, minimum value of coefficient of friction का मतलब, अगर friction इससे छोटा हुआ, coefficient of friction की value 2 by 7 10 theta से अगर कम हो गई, तो यह sphere rolling without slipping नहीं करेगा, या तो यह slip करेगा, या तो यह skid करेगा, वो हमें चेक करना पड़ेगा भी कि वो slip होगा भी skid होगा, 2 by 7 10 theta से अगर कम है coefficient of friction तब और लास्ट पार्ट के लिए, जो लास्ट पार्ट है उसके लिए क्या करेंगे, देखूँ, लास्ट पार्ट कहरें कि जब यह center of mass, sphere का जो center of mass है, जब वो h distance vertically नीचे आ गया, तो इसमें कितनी linear velocity है और कितनी angular velocity है, तो लास्ट पार्ट conservation of energy पे हो जाएगा, speed निकाल दी है तो इनिशल मुमेंट पर जब यह rest पे था, तो आप यह कह सकते हो कि इनिशल मुमेंट पर kinetic energy की value 0, और इसको reference माल लेते हैं, तो potential energy भी 0 हो जाएगा यहांपर, अगर हम initial level को reference set कर दे, potential energy का, फिर जब वो h distance नीचे आ चुका है, h distance नीचे, तो potential energy, because the reference के नीचे चले गाए, तो it is equals to minus mgH, और kinetic energy क्या रिखोगा अब यहांपर, जब यह bottom point पर आया होगा, तो kinetic energy की value, मतलब एक translate करने वाली energy, half mv square, और प्लस एक rotate करने वाली energy, half, इसका moment of energy है, 2 by 5 mr square into omega square, और इसमें v equal to r omega जान रखेंगे, क्योंकि यह rolling without slipping कर रहा, तो v must be equal to r into omega, तो इस kinetic energy को अगर हम v के form में रखना चाहें, मतलब omega को replace करें यहांपर, v by r से, omega को v by r से replace करेंगे, और इसके बाद इन दोनों को add करोगे, तो यह total value in terms of v, 7 by 10 mv square बन जाएगी, और फिर conservation of energy यूज़ कर सेपते हो, fourth part के लिए, तो initial energy 0, बाद में potential energy की value minus mgh, minus इसलिए है क्योंकि वो reference line के नीचे चले गए, और kinetic energy में translatory kinetic energy और rotational kinetic energy दोनों को add कर गया है, 7 by 10 mv square, इसको simplify करेंगे, तो यहां से v की value मिल जाएगी, वो root of, 10gh by 7, 10gh by 7, और फिर omega भी आजाएगा इसमें, क्योंकि omega v, यहां पर friction involved था, तो mechanical energy class में होगा, बच्चा तुम साथ पिसली class को revise नहीं किया हूँ, पिसली class में रिखा था, आज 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 लब याद दिलाना पड़ता है, वो हतोड़ा चलाना पड़ता है, कि friction से work नहीं हो रहे हैं, पर वो previous class में explained है, static friction जहाँ है, तो वहाँ पर कोई दिक्तर वाली बात नहीं है, यह कुल विला करके answers हैं, अब आप यही working दूसरे bodies के लिए भी कर लेना, moment of energy को change करके, तो जो भी इसके results है, वो एक outcome के फॉर में एक बार फिर से specified है, क्योंकि आप जैसे लोगों के बारे में हमको पता है, कि कहीं नहीं कहीं फसोगे, तो इसमें काफी सारे point है, पहला point क्या कहा गया है, देखो जो हम लोगों आभी speed calculate की है, या फिर जो acceleration calculate की है, center of mass की, वो mass के independent है, पहली चीज, पहली चीज, अब इस पर objective questions बनेंगे, जो भी आपका answer है, देखो, इस पूरे answer में mass का term सिर्फ एक जगा पर involved है, जितने भी answers हमने लिखे हैं, उन answers में अगर आप ध्यान से देखो, तो mass of object कहां पर appear हो रहा है, कौन से answer में है, friction में, सिर्फ friction में, इसका मतलब friction के अलावा, center of mass की acceleration में mass का कोई term नहीं है, alpha में mass का कोई term नहीं है, जो final speed निटाली है, उसमें भी mass involved नहीं है, omega में भी mass involved नहीं है, तो यही point as a observation, यहां पर रखाया रहा है आप से, कि जो speed और acceleration है, center of mass की, वो independent of the mass है, इवन दा radius के भी independent है भूँ, देखें कि अगर आप, speed में radius का टर्म नहीं है, omega में है radius का टर्म, alpha में radius का टर्म है, लेकिन अगर आप center of mass की linear acceleration और V, सिर्फ इन दोनों के बारे में देखो, तो इन दोनों में ना तो mass involved है, ना तो radius involved है, मतलब क्या हुआ इसका, कि चाहे एक छोटा sphere लेके आओ, चाहे एक बड़ा sphere लेके आओ, दोनों के center of mass का same acceleration आएगा, दोनों के final speed भी same आ जाएगी, तो जितने भी uniform spheres होंगे, जितने भी uniform spheres हैं, वो सब एकी speed और एकी acceleration पे चलेंगे, on a given inclined plane, मतलब कि theta variable नहीं हुआ पर, same inclined plane पर, अगर हम एक बड़ा sphere और एक छोटा sphere लेके आए, जिनके masses different है, radius different है, तो भी छोटे sphere और बड़े sphere, दोनों के center of mass की same acceleration मिल जाएगी आपको, और दोनों की final speed भी same आएगी, विकॉज इन दोनों expressions में, ना तो M involved है, ना तो radius involved है, मतलब कि size of sphere matter नहीं करेगा, और उसकी density matter नहीं करती है, कि वो light density का है, या फिर heavier density का sphere है, मतलब plastic का sphere है, या फिर iron का sphere है, ये matter नहीं करता, matter सर्फ यह करता है, कि वो एक sphere है, छोटा है, बड़ा है, हलका है, भारी है, वो उससे related है, कि अगर हम इसको repeat करें, ये जो process है, इसको repeat करो आप, और repeat करो hollow sphere के लिए, या फिर solid cylinder के लिए, या फिर ring के लिए, तो हमें कहना कह चा रहे हैं आप से, जिसे sphere के acceleration में, sphere की acceleration में, आपको यहां 5 upon 7 का term आ रहा है, 5 by 7 का term, G sin theta के साथ 5 by 7 का term आ रहा है, तो second number point ये कहना चा रहा हूँ मैं, कि sphere की बज़ाए, अगर यहां पर ring होता, या sphere की बज़ाए, यहां disk होती, cylinder होता, hollow sphere होता, तब भी मेरा acceleration का result ऐसा ही आता, मतलब G sin theta तब भी मेरे को मिलता, सिर्फ इसके साथ आने वाला ये coefficient 5 upon 7 जो है, ये दूसरे bodies के लिए अलग value का आएगा, वो सबता है, disk में 5 by 7 की बज़ाए, कोई और number आ जाए, ring में 5 upon 7 की जगए, कोई और number आ जाए, coefficients बदल जाएंगे इसके सिर्फ, यह है second number का point, that only the factor in front of G sin theta would differ, मतलब G sin theta के सामने जो 5 upon 7 देख रहे थे, वो factor बदलेगा, और वो factor कितना आएगा ना, वो basically depend करेगा इसके moment of inertia के उपर, तो भी एक question और करेंगे इसके लिए लेकर के, second number point को समझाने के लिए, तीसरा, acceleration की value G sin theta से हमेशा कम आएगी, because अभी आपनोंको ने calculate किया है, तो ये 5 upon 7 है, मतलब G sin theta से तो कमी आ रहा है, हमेशा ही होगा, चाहे कोई भी object लिखे आओ, क्योंकि G sin theta तब acceleration आती, जब यहाँ friction ना होता, ये acceleration G sin theta से कम होने का जो reason है, वो ये, कि जो downward direction में Mg sin theta आप देख रहे हो, उसके opposite उपर की तरह friction force है, तो अगर ये friction ना होता यहाँ पर, तो first equation से ही देख लो आप, अगर friction होता ही नहीं, तो from the first equation, center of mass की acceleration G sin theta रही होती है, बट क्योंकि friction है, इसलिए answer आपका G sin theta से कम होगा, हमेशा, चौथा, points, कि अगर हमने इसको rest पर छोड़ा होता, लेकिन ये friction होता ही नहीं यहाँ पर, smooth inclined plane होता, मतलब ये चीज़ देखू, ये तीसरे number के points related है, हम लोग ये कह रहे हैं कि, minimum coefficient of friction ने 2 by 7, 10 theta चाहिए आपको, यानि इससे कम अगर friction हुआ, friction की value एक certain coefficient से कम जा रही है अगर, तो ये sphere rolling without slipping नहीं करेगा, या तो ये skid करेगा या फिर ये slip करेगा, और second number की equation से देख सकते हूँ, from the second number equation, अगर surface perfectly frictionless हुआ, ideal frictionless, यानि कि friction की value 0, तो second number की equation से अपने आप देखो, अगर friction की value 0 हुई, f equal to 0 from the second equation, इसका मतलब ये body rotate ही नहीं करेगी, slide करेगी, skid करके नीची आएगी, fissal करके नीची आएगी, बिना roll की हुए, और तब उसका acceleration g sin theta होगा, no rotation कहना कर in this case, और अगर surface, हाँ जी बताओ, alpha 0 ने मतलब ये नहीं हो सकता है, कि उसके omega होगी वो constant होगी, तो release from rest है, ओके सर, तब ठीक है, यह चाय पीके notes लिखता हूँ, और कुछ पीके नहीं, पांचवा पॉइंट, surface अगर, in sufficiently rough है, मतलब roughness तो है, लेकिन proper roughness नहीं है, in sufficiently rough का मतलब ये हुआ, कि जो coefficient of friction है, वो 0 से तो जादा है, लेकिन 2 by 7, 10 theta से कम है, क्योंकि हम लोग क्या कह रहे है, minimum coefficient of friction चाहिए, 2 by 7, 10 theta, तो इस से कम है, लेकिन 0 से जादा है, मतलब friction है, लेकिन insufficient है, तो उस case में, उस case में, ये rolling with skating होगा, ये हमें सद्धनकना, inclined plane पर body हमें से skid करते हुए, नीचे आएगी, kinetic friction लग जाएगा, और energy losses होंगे, वहाँ पर मतलब की, kinetic, mechanical energy का conservation आप नहीं करा सकते, इस question ही, अगर यहाँ पर insufficient friction हुआ, तो, मतलब पॉइंट अमबर 4, low friction का है, friction बिल्कुल ही नहीं है, और point number 5, थोड़ा सा friction है, insufficient है वो, उतना friction नहीं है, जितना चाहिए था rolling without slipping करने के लिए, ये कुछ points है, इस question से related, जो observe करके यहाँ लिखे गया है, इनको समझना होगा आपको, इनके उपर कई सारे objective questions बनते हैं, सिरीज बनती है पूरी है, और अभी कुछ हम लोग quiz करेंगे यहाँ पर करीब 4-5 questions के quiz होगी, उसके थूरू समझोंगे यह से, Sir, वो जो third point है less than G-science गीटा वाला, वो तभी applicable है ना, जब movement के opposite friction का direction हो, तो मतला rolling without slipping है, पहले के जो 3 points है, first 3 points, यह मान करके चला जा रहा है कि body pure rolling पर है, उसके उससे related ही, pure rolling करके, अब यहाँ पर आपकी practice के लिए, मैंने sphere की जगए disk की यूज़ कर लिया है, तो same process जल्दी से करना है इसको लेकिन, बहुत fast ताकि आपको समझ है चीज़े क्या होगी, mg sin theta down the plane, सारा process repeat करो as it is, मतलब एक तरीके से उसकी photocopy चल रही है, mg cos theta, normal reaction force, and the friction force, equations, फटा-फट बनाएंगे इसमें भी, 7C equations practice के लिए और मिल जाएंगे, mg sin theta minus f equals to m a, center of mass, first equation, then friction into our torque, disk का moment of inertia, half m r square alpha, और तीसरा, ACM equal to r alpha, अब आंसर तुभी लोग लाओगे, बता हो जली से, sir ACM 2 by 3 g sin theta, okay good, 2 by 3 g sin theta, और यही चीज़ कही जाए थी, कि इसकी in front of g sin theta, जो 5 upon 7 sphere में आ रहा था, वहाँ पर 2 by 3 disk में आ रहा रहा रिंग में कुछ और आ जाएगा, अब अब यही चीज़ होगी, चीक है, friction की value आएगी, mg sin theta upon 3, mu minimum आएगा, मैं सारे answer से नहीं रहा हूँ, कुछ ही answer दे देते हैं, mg की minimum value, अगर calculate करेंगे यहां पर तो वह आजाएगी, 1 by 3 g sin theta, और बाके के parts छोड़ दे रहे हैं, मुझे जो point समझाना था, उसी के लिए यह 2-3 point थे, कि सब के अंदर g sin theta होगा, साथ में कुछ constant term आजाएगा, बस यह ध्यान लखना है, वो constant moment of inertia के according होता है, mu की minimum value भी सब के साथ होगी, समें 10 theta के साथ एक number आएगा, और वो number object to object वैरी करेगा, 2 by 7 था sphere में, 1 upon 3 है ring में, एक डिस्क में, और bodies consider करोगे, तो कुछ और answers आजाएगी, Sir, Sir, बट रिंग में तो इसे जी sign theta ही आएगा न, क्योंकि साथ फ्रिक्शन तो रखेगा यहाएगा, नई, ने, इनका पूचिन, हाँ, बताएगे, Sir, rolling without slipping में, Sir, हमने भी देखा था कि, रिंग without friction भी rolling, वो तब होता है जब रिंग के top पे लगता है force, यह भी समझेंगा, फोर्स उसके top point पे लगे है, इसी लिए किया रहे, यह इसी point से लिएटेड है यार, कि जो friction force का magnitude direction है, वो डिपेंड करता है position of force के उपर भी, position क्या है force की, direction क्या है force का, type of object क्या है, तो generalize नहीं कर सकते कि ring में हमेशा 0 आएगा, कभी-कभी आ सकता है, कभी-कभी नहीं आएगा, inclined plane पर ring में भी answer आएगा friction का, निकाल सकते हो, obviously, अब चलो फटाफट quiz के answer दूँ, question सामने है, मैं read भी नहीं करूँगा, अब अपने आप read करें और answer दें, बहुत fast. कुण साथ एक बाल रोल्स विदाउट स्लिपिंग डाउन दा प्लेन, स्टाटिक प्रोग्रेस्ट, और दूसरी जगा एक बॉक्स आ रहा नीचे, अब भी, शर्ब बॉक्स पहले आज़ेगा, यह सब भी बॉक्स, जो बॉक्स है, यह तो रोल करके आएगा ना, एक्सर इसका acceleration जी साइन थीटा से कम होगा, यह जी साइन थीटा से कम accelerate करेगा, और जो बॉक्स है, उसके बारे में क्या कहा जा रहा है, कि बॉक्स जी से इनक्लाइन प्लेन पर है, इसका मतलब बॉक्स तो जी साइन थीटा से करेगा, तो अब क्या आंसर हुआ, कौन बॉक्स पर पहले आएगा, बॉक्स, ठीक है, नेक्स्ट, इसके मतलब जल्दी से दो सॉलिड स्फियर को कम्पेर करना है, सार दोनों सेम टाइम पर आएंगे, कि इसके डिपेंड नहीं करोंगे, अभी जो पॉइंट डिसकस कर रहे थे, क्योंकि एक्सेलरेशन इंडिपेंडेंट था, एम और आर के, पीछे जो अब्जर्वेसल थी हमारी, तो उस हिसाब से चाहे आप तवाइस वाला मास लेले, चाहे फिर वयार रेडियस कर दें, फरक नहीं पड़ता, बोथ हराइव एड़ सेम टाइम, नेक्स्ट, इसमें, हाँ, तो आंसर बता है कोन आएगा बॉटम पर पहले, वालो स्फिर या सॉलिड स्फिर, और और अब्जर्वेसल सुनो, अब्जर्वेसल कंसेप्ट बनाना, जो बोलेंगे वो लिख लिए अपने हिसाब समली लिखेंगे, इस्फिर की एक्सेलरेशन आई है, फाइफ अप कि स्फिर और डिस्क में से किसके पास ज्यादा एक्सेलरेशन है, कंपियर करो जड़ा, इस्प इसके पास इस्फिर 5 बाइसेवन था, और यह 2 बाई 3 है, अधिस्पे बास है, प्टीर 5 बाई 7 यह ता और स्विर के पास है, च्प्टीर पास है, तो यह बाई 3.67 हो गया और तो वो 5 by 7 जिसका मोमेंट आफ इनर्शिया कम होगा उसकी एपास अच्छलरेशन जादा हो जाएगी तो जिसके पास कम मोमेंट आफ इनर्शिया है वो ज्यादा एक्सलरेट हो रहा है तो अब इसी को बेस बनाओ और अब बताओ क्या होगा इसमें से जिसका मोमेंट आफ इनर्शिया कम उसकी एक्सलरेशन ज्यादा है और जिसकी ज्यादा एक्सलरेशन उसको बॉटम पर पहुंचने में टाइम लगेगा कम कियों सॉलिड वाले का पॉइंट और हॉलो वाले का टू बाइट इनर्शिया कम है यह उसमें ज्यादा एक्सलरेशन है वह जल्दी बहुत जाया का नीचे आंसर हो गया सॉलिड स्फियर इस तरीके से और इसी टाइप के क्वेस्टन में खेह रहा था इनक्लाइट प्लीन के उपर आते हैं तो अधुगे यह तभी जब आप काईदा से और करके बैठे होगे इसमें बताना ये तीन प्लीन प्लीन प्लेन पर छोडा गया इनके बीच में रेस लगाई गई है विनर कौन हो at यह बताओ आप इसरे स्पाविनर अपने मोमेंट ऑफ इनर्सिया भी देख चुके हो वही कंसेप्ट है यह जिसका सबसे कम मोमेंट ऑफ इनर्सिया उसका ज्यादा वह जल्दी पहुच जाएगा मोमेंट ऑफ इनर्सिया में हॉलो सिलिंडर का मोमेंट ऑफ इनर्सिया होता है सिलिंडर और रिंग का सेम आंसर होता है तो सिलिंडर का मोमेंट ऑफ इनर्सिया एमर स्क्वेर स्वेर स्वेर का पॉइंट फूर एमर स्वेर स्वेर सबसे कम मोमेंट ऑफ इनर्सिया स्वेर का है तो यह नहीं कि acceleration of the solid sphere सबसे ज़्यादा then acceleration of solid cylinder and then acceleration of hollow cylinder अब आके answer निकाल सकते हैं बुले यस जी सर नेक्स देखो इसमें थोड़े से ज़्यादा पार्ट है इस question में नंबर और पार्ट मैंने बढ़ा दिये हैं थोड़ा सा और in-depth study करने के लिए दिपुजी क्या answer आएगा सर हूप क्या होता है हूप मतले ring हूप मतलब ring हाँ तो हूला हूप मलदी रिंग गई है तो solid disk solid sphere hollow sphere और रिंग इन चार को compare करना है सबके same masses है और same radius है और सबको rest में चोड़ा गया है सारे के सारे rolling without slipping कर रहे हैं अब इसमें सबसे पहले bottom पर कौन आएगे जल्दी बताओ तो एक करके आंस बताते हैं रीचेस first में आपका answer हो गया solid sphere क्योंकि सबसे कम moment of energy है उसका है सबसे जाता है acceleration उसके पास solid sphere ठीक है which object will have a more kinetic energy at bottom sir ring sir hoop जो है रिंग का question को पड़ करके आराम से answer दीजे तसो के इन समय अब्चा फसोगे तुम लोग इसमें जल्दी बाजी करने पर आराम से टाइम लीजिए और करिए तो समझ करके हम लोग यह कहरे है कि अब्जेक्ट देखो यहां पर कोई भी ऑब्जेक्ट हो अभी हम लोगों ने किया डिस्केस ही आता है कि object यहां कोई भी हो रेस्ट पर चोड़ा गया इसको तो यहां पर इनके पास kinetic energy जीरो और पोटेंसल को हमें रिफरेंस में जीरो मानते हैं फिर जब यह बॉटम पर आए बॉटम पर आए तो इनकी कुछ काइनेटिक एनर्जी है जिसके बारे में हमें नहीं मालूम कितना है लेकिन इनकी कुछ पोटेंसल इनर्जी जो कि माइनस एम जी होगी ऍयांस आखर को एक बताओ कि और या आइनसर आएंगा उश. 0047 ईनीश्श्छ ऐन रची जीरो बिभर फान ल इनकी चनल गैनेटिक और प्लस पोटेंसल इनर्जी याने माइनस सब्सक्राइब लेकिन अगर उसको क्योंकि जो फाइनल काइनेटिक एनर्जी है इसमें दो कंपोनेंट्स है दोनों को मिला दें अगर मतलब एक हाँ तो ट्रांसलेटरी और रोटेशनल दो पार्ट्स है इसमें तो इनका टोटल वैल्यू दोनों के लिए सेम अगर टोटल काइनेटिक एनर्जी बराबर आएगी अब आगे क्या पूछा हम लोगों ने विच अब्जेक्ट विल है और एक मिनिट इसी क्वेशन में काइनेटिक एनर्जी टोटल तो सबकी सेम आएगी एक मिनिट और आगे बढ़ते हैं इसमें और डिसकेशन करते हैं इसको जड़ा अगर यहीं पर यह पूछते कि ट्रांसलेटरी काइनेटिक एनर्जी किसकी अगर यह कंपरिजन होता मेरा जो क्वेश्चन लिखा हुआ है और लिडि़ी पहले से टाइब है उसमें टोटल काइनेटिक एनर्जी को कंपेर करने के लिए कहा गया है क्योंकि इन्होंने लिखा है मोर काइनेटिक एनर्जी यह तो लिखा नहीं है कि ट्रांसलेटरी कि ट्रांसलेटरी का मताब हाफ एंवी स्क्वेर किसका ज्यादा होगा सबके मासे सबके सेम हैं और अभी हम लोगों ने कहा था कि जिसका मोमेंट आफ इनर्जी है सबसे लो होता है उसके सेंटर आफ मास की एक्सलेरेशन जादा होगा अच्छा अब थर्ड एक्वेशन एक्सलेरेशन जादा उसके पास भी भी जादा होगा तर यानि कि solid sphere में ज़्यादा acceleration है तो solid sphere के बाद में velocity V भी ज़्यादा आएगी, equation of kinematic से त्रूँ That means maximum for the solid sphere और इसी तरीके से आप compare कर सकते हो, जितना छोटा moment of energy है उतनी ज़्यादा translatory kinetic energy और rotational फिर किसके ज़्यादा होगी? मिनमम वाला, solid sphere यहां minimum हो जागा, क्योंकि total energy सबकी सेम है, तो obviously जिसके पास translatory energy ज़्यादा होगी, उसके पास rotational energy कम हो जाएगी, अक्शन से यह यह लॉजिकल पार इस तरीके से question करना होता है अब इन्होंने compare करने को कहा है, which object will have more omega at the bottom? बताओ, किसकी angular speed ज़्यादा होगी, बॉटम पर जाकर रहे है, ओमेगा maximum, किसके लिए होगा, और एक वी भी पूछा है, कि maximum वी किसके लिए होगा, तो अभी वी तो हम लोगों ने उपर compare कर भी है, अभी ज्यान, ध्यान से करो, वाईजरा, तो दोनों solid sphere का ही जादा होगा, क्योंकि V और omega में एक relation भी तो है, V equal to r omega, तो जिसका V ज्यादा, उसका omega भी ज्यादा, तो omega ज्यादा, हाँ, omega is maximum, दोखो यहां से, इक्वेशन ऑफ काइनेमेटिक से, वो क्या कह रहा है, कि जिसकी acceleration ज्यादा, उसके पास ज्यादा speed, तो इस हिसाफ से, तो sphere आंसर हो गया, velocity के case में, क्योंकि सबसे चोटा moment of inertia उसी गया है, और V equal to r omega, यह भी एक रिलेसन चला रहे हैं, तो जिसका V ज्यादा, उसका omega भी ज्यादा, जिसका V कम, उसका omega भी कम, तो sphere के लिए यह भी answer आएगा, यह तोड़ा अजीब लगता है, कि sphere की angular speed सबसे ज़्यादा होने के बावजूद भी उसकी rotational kinetic energy सबसे कम है, क्योंकि half i omega square है, तो omega वाला factor तो sphere में सबसे ज़्यादा है, लेकिन साथ हमें, जो moment of inertia उसके kinetic energy के formula में होता है, वो sphere का सबसे छोटा है, तो इवन ज़्यादा angular speed के बावजूद भी उसकी rotational kinetic energy कम हो रही लिए, जो आपने वो minimum solid sphere लिखा है, वो kinetic energy rotational value वो रिखा है न, उसके minimum हो लिए, जिसे maximum तो रिंग से होगे न, तरीके से हमने एक हिंट कर दी है कि moment of inertia को देख करके आप minimum, मतलब एक ascending and descending orders में पुरा लगा सकते हो इनको, मतलब मैं इसको अगर हम summarize करना चाहे, जो मैंने भी कहा है, इन चीजों को summarize करना चाहे है, तो मैंने ये बोला है सब कुछ, कि जिसका moment of inertia सबसे कम, उसकी acceleration जादा, उसकी linear velocity भी जादा, उसको bottom पर पहुंचने का time लगेगा कम, और जिसमें V जादा होगा, उसमें omega भी जादा होगा, उसमें translatory kinetic energy भी जादा होगी, rotational kinetic energy कम हो जाएगी, और total kinetic energy सेम रहेगी, ये सारे points अमने एक साथ लिख दिया आपको, जो मैंने भी कहा है, अभी clear हुए या इसमें भी doubt हो रहा भी कोई, जो points अमने बोले हैं, लिंक बन रहा नहीं बन रहा भी कुछ, ये सर, ठीक है ना, टोटल kinetic energy सेम बोलने का रीजन क्या है, बिकॉज इस एक्वल टू MGH, और सबको सेम हाइट से छोड़ा जा रहा है, तंजर्वेशन ओफ एनर्जी, और टोटल kinetic energy का मतलब के ट्रांसलेटरी प्लस के रूटेशनल, और ट्रांसलेटरी एनर्जी आप देखोगे, हाफ एम में V स्क्वेर से, तो बट नेक्शनल से बात है कि जिस object में V जादा है, सेम मास के बाद, सबकि अगर मास है सेम है, तो जिसमें V जादा है, naturally उसकी ट्रांसलेटरी काइनेटिक एनर्जी जादा है, और क्योंकि काइनेटिक को एनर्जी ऑफ ट्रांसलेशन, प्लस काइनेटिक एनर्जी ऑफ रोटेशन को एक constant value होना है, तो जिसमें ट्रांस्लिटरि काईनेटिक एंरजी ज्यादा होगी और विश्ली उसकी रोटेशनली काईनेटिक के नरजी कम होनी चाहिए विकास समॉफ न टू वैलियूज तोटल ओप स्टू काईनेटिक अनेरजी वह सब के बराबर-बराबर आणी चाहिए है कि रोटेशनल के ही का एक बार फिर से बता दिए बता है तो अभी यार कोई तो बूला है कि रोटेशनल तो समझारे भी कैसे हो रही है अब तो सम्झारे कि टोटल काइनिटिक अनरजी सबकी सेम है त्रांसेटरी की अनरजी उस उबजेट की जादा है जिसमें वी जादा है तो जिसमें ट्रांसेटरी जादा होगी अटोमेटिकली रोटेस्नल को कम होना पड़ेगा कोजि़ टोतल वैल्यू अगर सेम चाहिए एकसी में जादा लग रहा होगा यह जिसके चेलरेशन कुम है because friction की वजय से 嗎 का कि इसका मतलब जस ऑब उब् situations कम मुमेंट ऑफ इनर्ची उसकी सबसे जादा ités यानि उसमें friction उटना ही कम लग रहा होगा कि क्योंकि बॉड़ी चुब लगा हो जब चूब जिसका सबसे अधा म्मेंट आफ इनर सी हैं। और वो इन जितने भी object दिये गए हैं इसमें सबसादा moment of inertia वाला object है एक बार फिर से करना अपने आप करना इन inclined plane को इन फारे formula को analyze करना observations करना कि कौन सा result moment of inertia पर depend कर रहा है और यही reason था मेरे दो questions को लेने का यहाँ पर मैं जानबूच करके एक बार sphere का question लिया था और जानबूच करके अगली बार मैंने सारे same parts जितने भी parts आपने किये तो उन सारे parts को repeat किया यहाँ पर object को change करके जब दोनों के answers को side by side रखोगे compare करोगे तो समझ में आ जाएगा कि moment of inertia की वज़े से answers में क्या क्या changes आ रहे है और तब आपका यह result समझ में आ जाएगा कि moment of inertia के ज्यादा यह कम होने का फरक कहां कहां पर पढ़ता है next है move करेंगे next point पर हमने कहा था in sufficiently rough है this is sphere का यह example ले रहे है और अब यह सिर्फ 1 by 7 इसमें g गलत आ गया है g नहीं होगा 1 by 7 10 theta है mu की value अभी हम लोगों ने थोड़ी दिर पहले एक example किया था जिसमें यह कहा था कि sphere के लिए जो minimum coefficient of friction चाहिए होता है अभी पीछे जो question solve किया था तो answer हम 2 by 7 उससे चोटा ले लिया हमने मतलब जितना coefficient of friction minimum required होता है rolling without slipping के लिए उससे कम है coefficient of friction की value तो एक चीज़ बड़ी obvious है कि यह pure rolling नहीं कर पाएगा क्योंकि mu insufficient होने की वैजे से यह object rolling without slipping नहीं करेगा कि क्या करेगा यह object फिर रोल तो करेगा रिक्शन की वेरे रोल करेगा लेकिन विद इस किडिंग मतलब ट्रांस्लेट जादा करेगा रोटेट कम करेगा तो इस question को deal कैसे करेंगे देखो सारे अभी भी वही पार्ट से मेरे पार्ट वही अभी भी तो इनसर्फिसेंट friction का भी question आपको एक बार परके दिखाते हैं इस step तो वही रहेंगे forces पहले दिखाओ कि न्यूटन लोग का question कर रहे हो चाहे वो rotational mechanics करें चाहे आप नॉर्मल न्यूटन लोगाले question करो यहां primary step तेप एगी forces दिखाने पड़ेंगे mg cos theta mg sin theta उसके अलावा normal reaction force and friction force बट अब यह कौन सा friction होगा अगर स्केडिंग होने लगी है तो और अगर यह काइनेटिक है तो क्या यह unknown है या नोन है क्योंकि तब आप इसको मियू इंटो एन अराम से लिख सकते हो इसकी कोई minimum maximum value नहीं होती इस्टेक फ्रिक्शन में प्रॉब्लम होती है minimum maximum zero वाला और वाला तो वह एक unknown की तदे काम करता है इसलिए हमें एक extra equation बनाने पड़ती है उस unknown friction को solve करने के लिए हाँ जी बिए बट फ्रिक्शन यहां known है अच्छी बात है अब हमारी equations क्या बनेंगी देखो मतलब एक बार यह हो गया है उसके बनाना है और उसके बाद सॉल्व करना है यह दू तीन स्टेप्स है हमारे तो एक्वेशन मेकिंग पर आओ पटा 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 प्यारलर टू दा जो एक्वेशन बनाएंगे एमची साइन ऑफ थीटा माइनस मू जो क्वेशन में वन वाई सेवन दे रखा है वन वाई सेवन टैन थीटा इन्टू नॉर्मल रियक्शन फोर्स जोकि एमजी इंटू कॉस थीटा होगा इक्वल टू मास इंटू सेंटर आफ मास की एक्सेलरेशन में इंटू ए सेंटर आफ मास यह वह एलफा फाइव बाई 14 जी सांटीटा भाई आजा रहे है जो भी आज़े और दूसरी टॉर्क वाली एक्वेशन मतलब एक एक्वेशन है ट्रांसलेशन की बनती है एक एक्वेशन इसके रोटेशन की बनेगी टॉर्क एक्वेशन इसके रोटेशन की बनेगी टॉर्क एक्वेशन इक्वेशन इसके रोटेशन की बनेगी टॉर्क एक्वेशन की बनेगी टॉर्क एक्वेशन की बनेगी टॉर्क एक्वेशन की बनेगी टॉर्क एक्वेशन की कि अगर यह इसकेट कर रहा है तो क्या आप यहां पर यह एक्वेशन लिखोगे ए सेंटर आप मास और आर अलफा को बराबर करें अब यहां पर तो नो वील है वोल्ली टू एक्वेशन अधिश्टिफाइड यह जुटिफाइड तर इस नो नीड ऑफ थर्ड एक्वेशन ब् इस नो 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 वैलियो तो एक वैरिवल रिडिउस हो गया आपका एक्वेशन भी रिडिउस हो गई दोई एक्वेशन बनेंगी इसमें ध्यान अगर सेंटर आफ मास की एक्वेशन आर अलफा के बराबर हो गई तो मतलब फ्रिक्शन अन्नोन है और अगर फ्रिक्शन अन्नोन हो गया काइनिटिक हो गया फिर ए सेंटर आफ मास बराबर अर अलफा ने लिख सकते आप दो में से एक ही काम कर सकते हूं अब इनको सॉल्व कर लीजे ए और अलफा की वैल्यू डिरेक्ली आ जाएगे फिर्स्ट एक्वेशन से ए आ जाएगा सेकंड एक्वेशन से अलफा आ जाएगा और इनफेक्ट जो आंसर्स आ रहे हैं वो यह आएंगे साथ ए सेंटर आफ मास की वैल्यू अगर हम फिर्स्ट इक्वेशन सॉल्व करेंगे तो यह सिक्स बाइ सेवन जी साइन थीटा इसमें कोई प्रॉबलम भी नहीं है बीपार्ट में अब क्या करेंगे यहां पर विलॉस्टी कैसे निकाले और उमीगा कैसे निकाले क्योंकि पिछले में तो एनर्जी कंजरब करके निकाल दिया था कि इसके जबस्त पहले वाले एक्जांपल में यह अब यहां पर पर skating हो रही है तो एक चीज बड़ी और जी एक चीज बड़ी ऑवियस है कि जो conservation of energy है वो भी अब काम नहीं करेगी यहां पर का conservation of energy जो है वह आप उसके उपर cross लग गया नहीं लगा सकते दूसरा option नहीं नहीं कहा कि work energy theorem लगाएंगे जिसमें work done by निखालेंगे तो अब problem समझेए कि मैं आपको क्या बताता हूँ energy conservation काम करनी गलत हो गया उसके बाद एक option यह आता है कि work done by all forces should be equal to change of kinetic energy विच इस वरक एनर्जी थियोरम यह applicable है तो all forces में वरक नॉर्मल रिएक्शन फोर्स का हाँ जी सर वी आपका root एंडर 12 by 7 जी एच एक सिकट बचा एक सिकट बता रहा हूँ एक सिकट बता रहा हूँ आपके answer को work done by friction force और equal to हम change of kinetic energy कर देंगे change of kinetic energy में finally इसकी translatory energy और finally इसकी rotational energy और initial energy 0 है तो जो इसकी final energy है वही इसके लिए change of kinetic energy भी होगा अब इसमें problem समझो क्या है normal reaction force का work 0 because यह perpendicular to the motion है body के move करने के perpendicular लग रहा है gravity का work mgh के साब सोता है body downward motion कर रही है तो plus mgh कैसे निकालोगे friction का work क्योंकि work को calculate करने के लिए आप friction को जब multiply करेंगे displacement से तो displacement गलत होगा हाँ displacement उस पॉइंट की सर यहां पर work and point of application पे होता है जैसे जैसे आगे बढ़ रहा है application का बदल भी रहा है और उसका displacement तो bottom point का चाहिए यह सर यही मैं चैलेंज बदा रहा है इसमें प्रॉब्लम यह भी एक है अगर हम displacement निकालेंगे तो हम center का तो निकाल सकते है कि center कितना डिस्प्लेस हुआ क्योंकि यह जो height दी गई है यह जो height तुम्हें दी गई है center to center है तो आप center point के displacement को तो निकाल सकते हो अभी गार एक प्रिक्षा लेकिन friction का work कैसे निखा लोगे क्योंकि उसके लिए चाहिए क्या sphere के bottommost point ने कितना displacement किया है और rolling motion में हर point के अलग-अलग displacement होते हैं क्योंकि अगर सारे point से भी displacement कर रहे होते फिर तो यह translatory motion की definition होती है तो यह एक challenge है कि work energy theorem भी नहीं लगा पाऊगे आप इसमें ना हम conservation of energy लगा सकते हैं ना work energy theorem because bottom point का displacement आपके लिए unknown है यह अपने आप में एक बहुत बड़ा challenge है निकालो कैसे इसको अगर यह प्योर्ली स्किड कर रही होती रोटेट करी नहीं दी होती फिर तो आसान था फिर तो translation हो गया होता है यही यही लोचाफास हुआ है स्मेयर प्योर रोलिंग असान है बिर पर ता रहा हूं लेकिन अगर स्किडिंग होने लगी तो यह प्रॉब्लम से डिफिकल्ट हो जाती है मरे लिए तो जब हम अभी इन्होंने अंसर दिया जब आपकी speed का calculation work और energy के method से नहों पाए फिर आपके पास एक युनिवर्सल चैप्टर है जिसके थरू हम सब सब्सक्राइब करेंगे कैसे करेंगे ध्यान से देखो अब सबसे पहले आप एक एक विशन लगाओ एस एकवल टू यूटी प्लस हाफ एटी स्क्वेर की कि अब आप यह बताओ सेंटर आफ मास ने इन इकलाइंट प्लेन के पैरलली कितना अगर वर्टिकल डिस्टनस है तो हैं यह जाएगा ट्रिग्नमेट्रिक रेशियो से डिस्प्लेस्मेंट विल बी एच ओवर साइन ऑफ थीटा इनीचल विलासिटी जीरो है because rest से start हुआ है acceleration की value calculate करके निकाली गई थी 6 upon 7 g sin theta और 7 में into t square इससे हमको क्या करना पड़ेगा time की calculation कितना time लगा नीचे जाने में और जब time calculate हो जाएगा तो उसके बाद आप लगाओगे first equation v equal to u plus 80 जिसमें u 0 है तो पहले और साथ में एक और equation rotational kinematics वाली omega equal to omega initial plus alpha t एक linear equation एक linear motion की kinematics और एक rotational motion की kinematics जिसमें v equal to u plus 80 और एक omega equal to omega initial plus alpha t u भी 0 है omega initial भी 0 है a और alpha दोनों ही calculate कर चुके हैं पहले a भी calculate कर लिया गया है alpha भी calculate कर लिया गया है तो एक बार पहले v calculate किया जाएगा acceleration की value पुट करेंगे 6 upon g sin theta और साथ में time की value जो की इस displacement वाली equation से solve होगी इसको भी देखी लेते हैं कितना आएगा time की value जो होगी square root के अंदर कुछ term आएगा यहाँ पर 14 3 7 h over I think 3 g sin square theta का square root होगा साइग बद देखेंगे यहाँ आएगा सब्सक्राइब तो इन्टू इतना करेंगे इन्टू 7 h by 3 g sin square theta और फिर इसी तरीके से omega calculate करेंगे इक्वर्स टू alpha 5 g sin theta divided by 14 r मतलब यह कुल मिला करके यह एक तरीके से आप दुबा करें कि insufficient friction के questions कभी ना आया हमारे पास सब्सक्राइब बहुत लंबी calculations है इसमें process बहुत लंबा है इसका एक आसान chapter जो work energy theorem होता है यह conservation of energy जो इससे speed जल्दी निकल जाती है वो पूरा-पूरा chapter ही delete हो गया यहाँ पर लागाई नी सकते उसको कि कि निकालने के लिए वी स्कूर इकुल टूएज भी उसरा सब्सक्राइब निकालना पड़ेगा उसका एंगुलेट इसको पता नहीं क्योंकि कि कितना रोटेट हुआ यह भी नहीं पता में बनदब खुल मिला करके translatory motion और rotational motion में एक दूसरे के independent हो गया न वो तो कोई जब आपस का relation ही नहीं बचा उनके बीच के तो हम translatory motion को अलग से solve करना पड़ेगा rotational motion को अलग solve करना पड़ेगा बहुत लंदी प्रोसेस हो गया यह और तब जा करके इसकी kinetic energy आई यह वी और omega निकालने के बाद और इससे अब आप निकाल सकते हो कि friction ने कितना work किया friction का work force into displacement से तो नहीं निकाल सकते थे लेकिन kinematics के through जब मेरे को वी और omega मिल जाएंगे हाँ तब आप work energy theorem वाली equation से क्या work by friction ने निकाल पाओगे अगर आपको final kinetic energy की value मिल जाए kinematics के method से तो क्या यह जो work energy theorem की equation लिखी गई है उसमें से wf को ने निकाल पाएंगे हम लोग अगर हमको right side पर v भी मिल गया right side का omega भी मिल गया gravity का work MGH है तो क्या यह WF calculate नहीं सकता बाद में वी और ओमेगा निकालने के बाद पहले नहीं कि यू कैन नॉट फाइंड वर्क वाइं फ्रिक्शन फोर्स बादर मेठेड ऑफ फोर्स इंटू दिस्प्लेश्मिंट but using work energy theorem we can find the work of friction force तो जहां पर भी skidding होगी और जहां पर भी slipping होगी ध्यार नहीं सुनो statement देखें rolling without slipping में friction का work होता ही नहीं है और skidding और slipping में friction का work होगा but उसको आप force into displacement से नहीं करोगी calculate calculate करोगे use of work energy theorem और ऐसे questions में V और omega निकालने के लिए हम kinematics का use करेगी कि चलिए कुछ और questions है और rolling के series के अलाबा कुछ questions है और फटाफट इनको प्रैक्टिस कर गए तीन चार्ट questions और है क्या answer आएगा इसमें आंसर क्या प्रूफ करना ही यह पूफ पूविंग से इसमें यह unwinding of string around the disk है जिए यह जैसा है कि डिस्क पर दागा लपेट करके और आपने दागे को फिक्स कर दिया तो वो डिस्क नीचे जा रहा है और साथ में जो स्ट्रिंग है वो अन्वाइंड उती जारी है इसमें खुलती जारी है तो इसमें प्रूबिंग्स है एक तो प्रूफ करना है कि टेंशन की वैल्यू बन थर्ड ऑफ वेट यह ने बन बाई थ्री एमजी है एक्सेलरेशन की वैल्यू टू जी बाई थ्री होगी और स्पीड ऑफ दे सेंटर आफ मास इतना होगा जब वह एच्छाइट से गर्या होगा तो यह तीन चार पार्ट से जिनको प्रूफ होगी तो यह dieks- content a center of i Matrix यह नीचे मुफ करेगा कि translate करेगा कि यह сможette का त्रांसलेशन होगा इसमें नीचे आईगा और यह औपजिक्ट अफने सेंट्र के अबॉट रय़ेट भी करेगा साथ मं辉दों चीजे होगी ओं और घर में आपके पास stitching वाले जो roll होती है string की धागा जो आता है कपड़ा सिलने वाना उससे भी कर सकते हो उपर से पकड़ोगो तो वो unwind होगा यह रोटेट करता हुगा नीचे गिरता है तो translation and rotation दोनों है इसमें forces कौन कौन से लगेंगी तो forces में center of mass पर लगेगा mg का force और circumference के अलॉंग लगेगी इसकी tension वाली force तो tension force circumference के अलॉंग और mg की force center of mass पर तो translatory के लिए हम इसकी acceleration को A माल लेंगे और rotational के लिए इसकी acceleration को alpha माल लेंगे और equations बनाएंगे तो translatory वाली equation rotational वाली equation दो equations mg minus t equal to ma translatory equation होगी first यह obviously a center का है इसके और rotational वाली equation जा बनाओगे इसकी तो उसमें torque calculate करेंगे about center of mass और center of mass के about torque होगा सिर्फ tension वाली force का into distance r equal to the moment of inertia about the center disk माना गया है इसको mr square by 2 plus जो string है उसका भी कुछ mass अगर होता तो consider करते हैं फिलहाल वो नहीं है string massless है आपर into alpha और एक और equation होगी that is basically relation between a and alpha third equation जो relation होगा relation between a and alpha वाली जैसे rolling में बनाते हैं वैसे यहां पर भी वो क्या relation बनाओगे यार ए और alpha के बीच में यहां पर a equals to r alpha solve कर लिजे इनको answers आजाएंगे solve कर ले तीनों equation solve करो फटा-फट answers आजाएंगे जो प्रूफ करना है चेक करके जल्दी से असान होता है यार इसे केंड एक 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 कैंसल कर दो और बचे हुए आर अलफा को ए लिख दो और अराब फटा-फटा-फटा और लास्ट वाला पार्ट कैसे करेंगे फस्ट टू पार्ट तो आ जाएंगे इससे फस्ट टू पाट इन दोनेटों एकक वेशल से आजाएंगे लास्ट वाला पार्ट इंडिपेंडेंटली सॉल्व करना होता तो आप इसमें एनर्जी का पंजरवेशन लगाते और एनर्जी कंजरवेशन कैसे यूज करते हैं अब यह बता है अगर बॉड़ी एच डिस्टंस नीचे गिरेगी तो इसका मतलब उसकी पोटेंशल एनर्जी का लॉस होगा एम जी एच का और वो कनवर्ट कर देंगे इसके काइनेटिक एनर्जी ओफ ट्रांसलेशन में यानिए हाफ में और ओमेगा स्क्वेर और ओमेगा को हम यहां पर रिप्लेस कर देंगे वी बाए तो तीसरा पार्ट आप इंडिपेंडेंट वर्किंग के साब से करिएगा क्लासरूम के अंदर हम लोग क्वेस्टन को तीन चार पार्ट में कराते हैं एक्जाम में सारे पार्ट एक साथ नी पूछे जाएंगे इन में से कोई एक सीच पूछी जाएगी तो इस स्पीड निकालने के लिए यह बेवकूफी होगी कि हम पहले न्यूटन लो लगाएं फिर काइनेमेटिक्स लगाएं जब तक एनर्जी मेथट से स्पीड निकाल सकते हो प्रायरटी उसको दो अगर आपके मजबूरी बन गई है कि एनर्जी कंजरब होई नहीं सकती तो अगर वो भी निलगा पा रहे हो फिर आपके पास औप्शन से नहीं बचे कोई अब सिर्फ काइनेमेटिक्स जाना पड़ेगा फिर जैसे पीछे वाले क्वेस्चन में किया है क्लियर है एक क्वेस्चन बताएं कि अब जब अगर एरोडोव लगाएंगे तो इस कंसेप्ट के उपर कई सारे क्वेस्चन से डबल पुली वाले डबल इस्ट्रिंग वाले आइडिया सबका यहीं होगा सॉल्फ करनेगा बट उसमें दो दो इस्ट्रिंग से दो दो पुली लगा दी है उन्होंने अब दोनों में सेम टेंसर लेकि नहीं है उसको देखना पूर उसकी बाद कर रहें जैसा एक कुश्चन आपकी शीट में दिया है अब हमको ऐसे याद नहीं है मैं तुमको सर्फ यह बता रहा हूं कि जो हमारे एक्जांपल से वह सिर्फ काउंट करने के लिए मेरे एक्जा ग्लास में उसको लाने का जो मैठड हम लोग देख रहे हैं तुम्हें वह अपने दिमाब में बिठाना है और देखो इस पूल की वरकिंग इस पूल मतलब लटाई जो है मतलब क्या बोलते हैं उसको चर्खा तो एक्च्वल में इस पूल जो होती है जिसमें हम लोग कहते हैं उसमें साइड में दो बड़े डिस्क होते हैं अगर आप ध्यान से देखो और अंदर एक सिलिंडर जैसे चीज होती है पकली सी जिसके उपर स्ट्रिंग को रैप किया जाता है ऐसे कुछ है आपको लब वैसे वैसे तो साइड में दो बड़े डिस्क है और बीच में उनकी एक सिलिंडर होता है से उपर स्ट्रिंग को रैप किया जाता है तो इसका साइड विव दिखाया गया आपको मतलब कहीं पर हम साइड से खड़े होके देखेंगे तो हमें बाहर एक डिस्क दिखेगी साइड विव में और अंदर वो सिलिंडर वाला छोटा सा डिस्क दिखेगा जो अंदर वाली सिलिंडर है वो भी दिखेगी आपको अंदर साइड विव में आपको दो सर्कल्स दिख तो यह जो फिगर है यह साइड वीव है एंड वीव जिसको बूला जाता है कि इस पूल को साइड से देखा जा रहा है अच्छा बाकि इसका मास गिवन है रीडियस आपको फिगर में दे रखी गई है अब्जेट का मास इवन मुमेंट आफ इनर्शिया भी दे रखा इसका मुमेंट आफ इनर्शिया भी दे रखा कैपिटल आई उसके सेंटर के अबाउट कि आई कर चाहोगे स्कोव कि इक्वेशन से इक्वेशन बना लो कुछ नहीं तो एक्वेशन बनाई लो आप इस ऑस्ट की यह समझ में आई कि आपको वर्किंग क्लियर हो रही है बनाई एक्वेशन मैं तो सर्फ यह confidence के लिए बोल रहा हूं कि आपको यह समझ में आए कि rolling जो इसको बहुत difficult माना जाता है वो basically तीन steps का part है transitory motion equation, rotational motion equation और पीसरा जो A और alpha को relate करते हो यह चीज जिसको समझ में आए कि उसके लिए rolling के चर्टर असान है कि अलावा और कौन सी फोर्स दिखा है इसमें अधर किदर किदर पता नहीं पता नहीं जो लेफ्ट माल लेटे पर लेफ्ट माना है मैंने इसके अलावा mg और नॉर्मल है जो हम डाइग्राम में नहीं दिखाने वाले क्योंकि वह बैलन्स जाएंगे mg और नॉर्मल अब हमने यह माना कि यह body translate करेगी forward यह मान रहा हूं और यह rotate करेगी clockwise यह मान के चलता है यह forward translate करेगी और clockwise रोटेट करेगी alpha से तो translation की equation इसके opposite friction force equal to mass of the school multiplied by acceleration यह किसका acceleration आ रहा है इसमें से उसके बाद आते हैं rotation पे इसमें टॉर्क निकालेंगे center of mass के about equal to moment of inertia center of mass के about into alpha तो टॉर्क जब है center of mass के about तो tension वाली force जो tension वाली force है वो center of mass से r1 distance पे है और friction की force center से r2 distance पे है अब कौन सा torque positive होगा हमने alpha clockwise बाना हुआ है इन में से किसका टॉर्क clockwise है friction का और tension end तो friction का टॉर्क पहले लिखोगे यहनि f into r2 और उसमें से tension को minus करेंगे यह छोटी बाते हैं कि हम किसमें से क्या subtract करें तो पहले भी मैंने कहा हुआ है कि सबसे पहले आप a और alpha के directions को observe कर लें और जिस direction में a है उस direction की force ज्यादा माल लेंगे जिस direction में alpha है उस direction के torque को ज्यादा माल लेंगे और उसी हिसाब से हम अपने equations में से plus minus देखेंगे इक्वल टू इसका moment of inertia जोकि directly equation में दिया हुआ है calculate भी नहीं करना में i into alpha second equation और तीसरा rolling की conditions होती है क्योंकि यह pure rolling condition पर है slip नहीं कर रहा है तो a equal to r alpha इसमें एक doubt यह था कौन सा r लेंगे अंदर वाला radius या बाहर वाला radius बाहर वाला जाएंगे तो solving छोड़ दे रहें अपने आप ट्राइब करना इसके answers आएंगे अब अगर हम यह जो टेंसन फोर से इसकी location बदल दें और सेम कंसेप्ट में टेंसन ऊपर लगाने इस पूल के तो क्या expect करते हो वैसे सेमी answers आएंगे या different answers आएंगे और को direction बदल जाएगा तो आप वो क्या लग रहा कि जो answers पहले वाले question में आएंगे उससे different answers आएंगे translation में कोई अंतर नहीं होगा translation में कोई फरक नहीं आएगा ओके कैसे कहारो आप इसके basis पर क्या guarantee लेओ इस बाद की translation में फरक नहीं आएगा अब कि वो फोर्स के position पर डिपेंड नहीं करता है लेकिन friction की value हो सकता है वैदी करें friction बदलेगा बाई friction तो डिपेंड करता है ना force पर तो फर्स्ट एक्वेशन में friction भी तो है तो friction तो इस बात पर डिपेंड करता है कि body के उपर force आपने कहा लगाई है कल से और आस तक यही बात तो समझा रहा हूं कि friction इस condition जो यह figure आपके सामने है यहाँ पर friction की value कुछ और आएगी और अगले question में friction की कुछ और value आ जाएगी यानि कि center of mass की acceleration दोनों में different आएगी इस पूल इसी लिए खतरना को object मालिया गया है equations वैसे ही बनेंगी देखो equations आपके यही बनेंगी t-f equal to ma first इस बार अगर आप center के बाउट टॉर्क देखोगे तो tension और friction दोनों के ही clockwise टॉर्क वाइज है तो t into r1 plus friction into r2 equal to i alpha और तीसरा a center equals to r alpha बस यह तीन equations है पूरे rolling motions के इंदर मेरा यह कहना है मैं इसलिए छोड़ दे रहा हूँ कि आप जज़ करना तीनों दोनों पार्ट सॉल्व करना और यह ज़़ करके देखना friction क्या दोनों में positive आ रहा है actually क्या होता है इस पूल के case में एक specific location होती है एक specific point होता है जहां पर अगर आप force लगाएंगे तो वो rotate भी नहीं करेगा translate भी नहीं करेगा इस पूल के cases में अगर मैं इसको ड्रॉ करके दिखाऊ ना तो जो यह इस पूल वाले object होते हैं इनका एक specific orientation ऐसा है जहां पर force लगाओ तो ना तो यह rotate करेगा ना तो यह translate करेगा कि मैं करके दिखाता हूं इसको आपको देखें हम क्या करने जा रहे हम problem को जनरलाइज करने जा रहे हम क्या कर रहे अंदर वाले पर force जो लगा रहे वो किसी जनरलाइज एंगल पर लगा रहे फोर्स की वैल्यू किसी जनरल एंगल पर लगाई होरिजन्टल से थीटा एंगल पर फोर्स होरिजन्टल से थीटा एंगल पर लगा रहे है बाकिस सिच्वेशन रही है इस पूल ओफ मास एम मोमेंट ओफ इनर्सिया इसका कैपिटल आई सेंटर आफ मास के अबाउट और अब बताओ इसकी इकवेशन क्या बनाओगे देखो तो और इनर रेडियस और आउटर रेडियस बताते हैं इसकी जो इनर रेडियस है वो स्मॉल आर है और आउटर रेड हैं आगा के चलते हैं कि वो सब्क्रिक्शुन vibes सब्सक्रारिए हैं कि अब्ध स्थेखों में ट्रांसलेशन की जब एक्वेशन बनाएंगे, एक्वेशन फॉर ट्रांसलेशन, तो क्या पूरा-पूरा F ले ले या उसका कोई कंपोनेंट यूज करोगे? F cos theta, component, minus friction बराबर mass into center की acceleration, first equation, फिर इसकी rotation की equation बनाएंगे, the small f capital minus capital, clockwise torque कौन दे रहा है, इसमें, figure के हिसाब से clockwise torque कौन दे रहा है, friction, और capital F का anti-clockwise torque, और हमने alpha clockwise रखा हुआ है, small f into capital R minus capital F into small r equals to i-alpha, ठीक है, second equation, equation, और third equation जो बनेगी, वो हो जाएगी, a center equals to R, capital R, क्योंकि capital R ground को touch कर रहा है, अब आप इसको solve करना, ठीक है, इस question को solve करना, और इस question में जो i है, उसको हम लोग कुछ, k times m capital R square कर दे रहे, k into m capital R square, k कुछ number होगा, या आपने answer को i के form में भी छोड़ सकते हो, जो answer है, उसको in terms of i रहने दू, कोई बिक्कत नहीं है, मैं आपसे ही सरफ यह कह रहा हूँ, कि आप इस situation को जड़ा analyze करना, इसमें एक working आपको कर रही है, आपको इसमें theta की एक value निकाल दी है, for which, for which a और alpha दोनों 0 है, obviously a 0 हैगा, तो alpha भी 0 हैगा, third equation से, अगर a 0 है, तो alpha भी 0 है, यानिकि एक specific ऐसा angle होगा, जिस angle पर एक force लगाओगी अगर, तो यह spool ना तो translate करेगा, ना तो rotate करेगा, cos inverse small f upon capital f, पता नहीं, answer radius के form में होगा, theta की value जो आएगी, वो दोनों radius के form में आएगी, theta की value, जो भी answers निकालोगे, वो radius के form में आएगी, कि एक ऐसा specific angle है, जहां पर फोर्स लगाएंगे, तो यह spool ना तो translate कर पाएगा, ना तो rotate कर पाएगा, और फिर आपको यह भी बताना है, कि theta की वो कौन सी value होगी, जिसमें acceleration towards right आएगा, और फिर theta की ऐसी कौन सी value होगी, जिसमें acceleration towards left आएगा, मतलब कहने का मतलब यह है, कि इस spool का motion किसी भी direction में हो सकता है, सर्ब पहले वाले को cos inverse smaller by capital आएगा, ठीक है, हाँ जी, अभी गयान तुमारा भी answers लिए, पहले वाले का जो answer आएगा, और मेरा यह कहना कि पहला question objective है, मैं तो subjective लिए करा रहा हूँ आपको, but actual में वो objective question है, तो इन तीनों को solve करिएगा, solve करके करना क्या है, पर यह भी बता दे, इन तीन equations को solve करके, तुमको AC की value निकालनी है, alpha की value निकालनी है, और F की value निकालनी है, और चेक करके यह, सुनो तो मच्चा में दी, alpha, AC और F क्वेशन के answer बताना क्या आईगी है, और मैं इसलिए कह रहा हूँ, कि जो आप AC calculate करोगे, मुझे सिर्फ इतना बताना है, क्या वो हमेशा positive ही आएगा, अगर इन तीनों equation से AC की value solve की जाएगी, तो जो उसका expression बनेगा, देख के बताना मुझे, क्या वो हमेशा positive आएगा, और in fact को बहुत बड़ा task नहीं है AC निकालना, हम second equation को modify कर दे रहे हैं, यहां से capital R divide कर दो जड़ा, एक line का खाम है वो, और alpha को भी replace कर दो, alpha को लिख दो AC upon capital R, तो कुल मिला करके यह AC divided by R square बन गया, और जैसे ही तुम equation 1 और equation 2 को add करोगे, equation 1, equation 2 को add कर दो, तो यह देखने में लगएगा कि बहुत कुछ भारी बरकम चीज़ करवाई जा रही है, ऐसा कुछ है नहीं, जैसे इन दोने equations को add करोगे, मेरे को साफ AC का अंसर दिख रहा है यहाँ पर, capital F cos theta, minus capital F, small r divided by capital R, and whole divided by capital M, plus I upon capital R square, मेरे खाल से यह यह अंसर बनेगा, और इसी से सारे answers आएंगे, कि अगर हम cos theta की value, small r by capital R कर बराबर करें, तो क्या बनेगा AC की value? Cos theta, 0, अगर हम cos theta की value, more than small r by capital R करें तो, AC greater than 1, AC positive आएगा के negative आएगा? Negative, ध्यान से, positive आएगा, positive आएगा, right जाएगा, और यह जो A था, इसको भी आपने assume किया था, तो अगर आपका assumption positive आएगा, तो इसका क्या मतलब है? Direction सही आएगा, direction सही हो जाएगा, इसका मतलब AC forward आएगा, और अगर cos theta की value, अगर सर्कुछ भी आ सकता है AC तो, cos theta की value, इतना हुआ तो AC negative आएगा, इसका मतलब left side जाएगा, क्या कहरें बच्चा, AC कुछ भी आ सकता है मतलब? Sir positive negative 0, हाँ, तो यही तो मैं बोल रहा हूँ, कि इसका मतलब, यह spool forward motion भी कर सकता है, backward motion भी कर सकता है, लेकिन यह obvious नहीं है, क्योंकि कुछ लोग को ऐसा लगता है, कि यहार हम right side pull करेंगे, तो यह right side जाएगा, आप right side किसी angle पर pull करोगे, हो सकता है, स्पूल left side भाग जाए, यह intuitive answer नहीं है, कि हम लोग को ऐसा लगता है, कि हम right side खीच रहे हैं, और spool की हरकत कुछ और है, वो आपके force और angle पर depend करता है, कि वो किधर जाना चाहता है, और सिर्फ वही नहीं, direction of friction भी matter करता है, थीटा के उपर, लेकिन वो हम नहीं करने चाहते हैं, हमने AC solve कर दिया है, अब friction अपने आप solve कर दिये, friction भी कुछ angles में left लगेगा, कुछ angles में right लगेगा, और कुछ angles में हो सकता लगे ही लगे, AC के तुरू आपको समझा दिया है, मैंने कि spool का motion किसी भी side हो सकता है, सिर्फ force को देख करके कोई नहीं बता सकता कि ये right side जाएगा, मतलब rotation mechanics में कई ऐसे questions हैं, जो intucence के basis पर नहीं किये जा सकते, अंदाजा लगा के नहीं कर सकते आप, यूग आप सोचते कुछ हो और उसका answer कुछ हो रहाने वाला है, तो suggestion मेरा यही होगा, कि ये 3 equations बनाए, कोई बहुत ज़्यादा लंबी equations नहीं है, और ऐसा भी नहीं है कि बहुत कोई quality की या फिर 3rd degree की equation बन रही है, कि हमसे solve नहीं हो सकती, simple सी equations है, जितना time आप सोच करके answer को गलत करने में लगाओगे, उससे कम time के अंदर equations बना करके, और अपना सही answer दे सकते हूँ, तो ये suggestion है आपका rolling के question में, next question, अभी तक जितने example मैंने rolling के लिए, वो ground के उपर लिए थे, अभी ये example ले रहा है, जिसमें rolling किसी plank के के उपर होगी, अभी तक तीन lectures हो गया, और तीन lectures है body ground पर ही roll कर रही थी, final lecture है, final question में, ये body किसी plank पर roll करेगी, इसमें क्या concept लगाएंगे, cylinder है, radius r, mass m, उसके center को पर force लगाई, plank का mass भी दे रहा है, और नीचे surface smooth है, starting में, यहाँ पर sphere लिखा है, वहाँ cylinder लिखा है, तो दोनों के दोनों पहले rest पे हैं, sphere, तोड़ा time दे दे दें, हाँ, ले दो, कोई दिक्कत नहीं, एक minute का time देते हैं आपको, चीक है, आप एक minute में अपनी working कर लो आप, अच्छी चीज है, बल्कि self working करना चाहिए, यह sphere यार, एक minute रुको, रुको, हम बार बार sphere को काटे, इससे अच्छा है कि एक बार, शिरेंडर को ही काट के sphere कर लेते हैं, तो एक question में, एक्चुली बार बार sphere लिखा है, मतलब diagram में गलती है, ठीक है, तो एक minute, sphere और प्लाइंग के बीच में फ्रिक्शन है, क्वेस्टन का C पाल्ट पढ़ो, चलो, आप बना लो, एक minute की टाइम लो, और एक minute के अंदर अपनी वर्किंग करके, देखो क्या equations बन रही है, यह फिर हम लोग equations match करेंगे, अगर equations सही हो जाएंगी, तो इसका मतलब answer भी सही आएगा, करो, कैसे करना बाकी लोग भी सुनियेगा, कैसे करेंगे इस question को, सबसे पहले, because हमने कहा था, question में सबसे पहले forces देखनी होती, तो हम sphere और plank के बीच, friction force की कोई direction को assume करेंगे, हम यह मानते हैं, कि sphere पर friction पीशे की तरफ लगेगा, और plank पर friction forward लगेगा, यह मानते हैं, action equals to reaction, minus के साथ है, तो action reaction होगा, action left, reaction right, तो यह उस हिसाब से लग रहे है, action reaction pairs के साब से, दोनों पर friction लगेगा, plank की वज़े से sphere पर, और sphere की वज़े से plank पर, दोनों पर friction काम कर रहे हैं, static friction होगे, क्योंकि यह rolling without slipping है, फिर हमने forces को देख करके, और यह लगाया, यह guess किया कि कौन सी body किदर motion कर सकती है, प्राबबल डिरेक्शन क्या है लिए, तो plank पर जो force है, उसको देख करके आप क्या कह सकते हो, क्योंकि वो plank बिगिरिंग में तो rest पर था, तो plank का motion, force के according right side होगा, या left side होगा, यह देखवा, यह देखवा, मतलब motion of plank is going to be on the right hand side, let us assume, acceleration is AP, स्फियर के बारे में क्या बोल सकते हो, उस पर एक right side की force है, एक left side की force है, तो आपका intuition क्या बोलती है, कि स्फियर का center होगा, वो right side accelerate होगा, या left side accelerate होगा, यह मानना पड़े, इसमें doubt है, हो सब्सक्राया friction का पता नहीं होगी, तो मैं यहाँ पर एजमसन है, कि AC राइट होगा, यह मैं मान के चल रहा हूँ, और torque about the center of sphere, देखो, तो cable friction जाएगा, clockwise की anti-clockwise, clockwise, clockwise, अभी गानान से मैच कर रहे हैं, तो alpha के बारे में भी आप share हो, मतलब देखो, alpha के बारे में आप share हो, AP के बारे में confirm हो, center के acceleration में doubt था, उसको हमने right मान लिया है, ठीके, तो देखो, मेरे steps अभी भी वही हैं, जो previous class में मैंने कहा था, या, कि rolling को deal करने के तरीके यही है, पहले forces बनाईए, फिर check कर लो, कौन सी body किधर accelerate कर सकती है, उनकी directions देख ली जाएं पहले, और अब हम equations बनाईए इसकी, तो अब जब equations बनाऊगे, तो equations कैसे कैसे बनेंगी, देखे सबसे पहले, equation for plank, क्या बनेगी, equation for plank, plank पर सिर्फ एक force है, वो है friction, equal to उसका मास, ठीक है, अब ही calculation में, मासस कैंसल ना हो जाएं, इसके लिए मैं MP दिनूट कर दे रहा हूं, इंटू AP, वनना पता चलता है, चोटे हैं, बड़े M को हम दो कैंसल कर देते हैं, इसके बाद equation जब बनाएंगे, तो for translation of sphere, sphere में डो equations बनेगी, एक उसके translation की, एक उसके rotation की, तो translation वाली equation जो बनेगी, sphere की वो बनेगी, applied force F, minus opposite force friction, बनाबर sphere का मास, इंटू उसके center की acceleration, उसको AS लिगने रहे, इसको AC की जगए AS, AS मतलब sphere के center का acceleration, और तीसरी for the rotation of sphere, अब क्या equation बनेगी, तो torque सिर्फ friction से आया था, तो F into R, torque बराबर उसका 2 upon 5, moment of inertia और alpha, यह होगे तीसरी equation, एक equation और चाहिए होती है में, rolling without slipping में, और वो equation कहला है, AC is equal to R, AP is equal to A minus R alpha, राइट, राइट, फॉर rolling without, बिल्कुल, यह roll किसके उपर करना, यह बताओ, चल्टे ब्लैंक, moving blank, rolling तो over the plank है ना, ग्राउन पे तो है नहीं, तो आप एक तरीके से, अपने observer को plank पे खड़ा करो, और तब देखो कि, स्फियर का center कितनी acceleration से चल रहा है, मतलब यह जो आप कहते हो, A equal to R alpha जो कहते हो, बिल्कुल सही है, उसमें कोई problem नहीं है मेरे को, A equal to R alpha होगा, लेकिन यहाँ पर जो A होगा, वो relative to plank होगा, क्योंकि motion तो plank पे हो रहा है, rolling तो plank पे हो रही है, तो जिस surface पर आप roll कर रहे हो, उसके relative acceleration निकाल करके, करना वही है, A equal to R alpha, तो यहाँ पर relative acceleration का concept लगाएंगे, जिस हिसाब से, acceleration of sphere minus acceleration of plank, क्योंकि यह होगया relative acceleration, equal to R alpha, यह होगई हमारी fourth equation, जो अभी होगई है, A equal to R alpha में, change कुछ नहीं कर रहे हो, इतना ही change कर रहे हो, कि जब ground पर rolling कर रहा था, तो हमने ground के respect में acceleration यूज़ की, plank पर rolling कर रहे हो, तो plank के respect में acceleration यूज़ करेंगे, equals to R alpha अभी भी रहेगा वो, यह होगई total 4 equations, अब आगे का part आपको working करनी है, solve करना है, तो अगर equations आप लोग देख लो, जिनके जिनके answers हैं अभी ग्यान जी, working आपकी यही थी या कुछ और थी, इकाज भी हम answer match तो नहीं कर पाएंगे, लेकिन यह बताओ, कि जो equations तुमने बनाई थी, अगर वो बिल्कुल यही बनी हुई है, तो यह answer सही आएंगे, बट मेरे को doubt सिर्फ इतना है, कि अगर कुछ लोगों ने fourth equation में mistake कर सकते हैं, rolling without slipping के condition को लिखने में, ये सर वही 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 वसे mistake करती हैं, यहां पर धिया नखना होगा, कि अगर rolling किसी platform के उपर है, plank के उपर है, truck के उपर है, train के अंदर है, तो आप जिस surface पर body को rolling करा रहे हुँना, उसके relative चलना होगा, और ऐसा ही एक question यहां पर है, इसमें, देखो, roller is on the plank, इस question में जो roller है, वो on plank है, और अगले question में इसका उल्टा कर दिया गया है, plank on the roller है, मतलब roller नीचे है, plank उपर है, यही दो possibilities है, यही दो possibilities है, solve करने की, तो इसमें अब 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 जल्दी करेंगे, fast करने दाशा, तो plank पर, दो frictions आएंगे, क्योंकि वो दो rollers के contact में है, बड़ symmetrical contact होने की वज़े से, symmetry की वज़े से, दोनों frictions, identical माल देंगे, क्योंकि दोनों rollers बिल्कुल identical हैं, action equals to reaction, के इसाब से, इन cylinders पर भी friction काम करेंगे, forward side पर, तो जो हमारे cylinders हैं, इन पर forward friction दिखाओ, ग्राउन पर भी friction है क्या, देखो, यह actually question, यह reading ability है, what friction forces are acting, यहाँ पर कुछ भी नहीं कहागी, अच्छा, एक बाब बताओ, यह जो doubt मेरे को आया, genuine doubt है, इसमें कोई problem नहीं है, अच्छा, पूछा ही है क्या, नहीं भी पूछा होता, एक बाब बताओ, आज हमने एक question किया था, अब भी मैं आपको वो page दिखाता हूँ, इसलिए chapter के observations और कई सारे चीज़े matter करती है, यहाँ पर, हम लोगों ने smooth surface के उपर एक disc पर जब tangential force लगाई, तो क्या यह pure rolling कर पाया था, यह slip कर गया था, तो अब बताओ, इसका मतलब अगर इस question में ground smooth होता, तो क्या जो नीचे roller है वो pure rolling कर पायेगा, इसका मतलब ground का friction obviously होना चाहिए, नहीं तो pure rolling हो ही नहीं पायेगी, तो definitely, लिखा नहीं जाएगा question में कभी, इसका मतलब ground पे friction है, उसको हम FG denote कर दे रहे, friction at ground, तो आगे है यह कैसे सकते हैं, माना है, तो अब कुछ तो भगवान का, इसलिए पूजा पाट करिए, तो आगे कुछ मानोंगे, पता नहीं वो सही माना, गलत माना है, assumption है, मेरे right side, severity तो किसी बात की नहीं है, उपर जो friction लगा, उसी की कोई severity नहीं है, कि वो सही दिखाए है, अब forces हो गया, vertical mg mg नहीं दिखा रहे हैं, mg नॉर्मल reactions नहीं दिखाएंगे, पहले क्लिए खर देने आपको, वोगी वो vertical लगेंगे, इसके बाद motion की directions को observe करने का काम आता है, plank को हम forward मानते हैं, cylinders को forward मानते हैं, और इनके alpha को clockwise मानते हैं, यह सब हमने माना, अब अपनी equations बनाएंगे, तो plank की equation अब आप बताओ क्या लिखोगे, equation for plank बताइए, translate कर रहा है या, rotate कर रहा है वो, translate कर रहा है, capital F, F minus 2F, is equal to MAP, mass of plank into A of plank, एक equation, दो friction लग रहा है, क्योंकि दो rollers के contact में हैं, अब cylinders के उपर, तो cylinder में ध्यान एकना है, cylinder की दो-दो equations लिखी जाएंगे, क्योंकि cylinder roll कर रहा है, तो एक उसकी translitary equation, translitary equation में, उपर वाला friction और नीचे ground वाला friction, same directions में हैं, तो equal to mass of the cylinder, into acceleration of its center, roll rotate भी कर रहा ही है, alpha clockwise माना है, जो top वाला friction है, वो clockwise टॉक देगा, और जो ground वाला friction है, वो anti clockwise टॉक देगा, बचे एक मिल को, रुख जो, alpha clockwise माना है तुमने, तो उपर वाले friction का torque पहले लिखेंगे, और minus ground वाले friction का torque, equal to cylinder का moment of inertia, mc into r square divided by 2, into alpha, तीसरी equation, इसमें हम दोनों rollers के identical acceleration माना होते हैं, हाँ, दोनों identical हैं, question को complex करने के लिए अलगले भी कर सकते हैं, लेकिन अब वो torsor करने वाली बात हो जाएगी, ठीक है, तो जिदिन mood वेर, तो इसके mood पे है, इन तीन के एक लावा, एक जिसको हम constraint भी कह सकते हैं, rolling without slipping की equation, इसके अलावा जो constraint होती है, जो A और alpha को relate करेगी, मतलब कि no slip condition, rolling without slipping है न, तो no slip condition क्या होगी, यहाँ पे AP is equal to AP plus R, और राइट, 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 नो slip condition जो होगी, यह apply करोगे, at contact point, और आप सुनना, दो जगा पर no slip है, दो जगा, एक top point पर भी आपका no slip हो रहा, यहाँ पर भी no slip है, और एक no slip ground के उपर है, तो इसकी दो equations बनेंगी, no slip at ground, मतलब कि pure rolling, उससे बनेगी ac बराबर r-alpha है, rolling वाली equation, चौथी equation हो गई, और no slip at top, अब याद करोगे एक मिनिट, rolling का पहला lecture, कि जब कोई body roll करती है, और उसका आप center का acceleration a कहते हो, और alpha angular acceleration कहते हो, तो जो top पर point होता है, उसकी acceleration a plus r-alpha लिखी जाती है, acceleration of the top point, मतलब cylinder के top most point की acceleration, cylinder की सबसे top वाले point की acceleration, वो होगी उसके center की acceleration plus r-alpha, क्योंकि cylinder में translation भी है, rotation भी है, तो top point पर translation की वरे से भी acceleration होगी, और top point पर rotation की वरे से भी acceleration होगी, और cylinder का top point और plank अगर आपस में slip नहीं कर रहे हैं, तो जिस acceleration से plank आगे बढ़ रहा होगा, उसी acceleration से cylinder का top most point भी आगे बढ़ रहा चाहिए, जो नो slip का मतलब जोनों बॉडी जो एक दूसरे के contact में हैं, वो सेम acceleration से चलें, अगर उनके acceleration सेम ना हुए, तो एक बॉडी फॉरवर्ड मूफ कर जाएगी, एक रिलेटेवली पीशे रह जाएगी, बोडी जो जो बॉडी जो कर शुकी होगी, तो टॉप मोस्ट पॉइंट फॉरवर्ड टोटल एक्सलेरेशन, अप्तेन बाइ गंबिनेशन ऑफ ट्रांसलेशन अंड रोटेशन इज एज़ प्लस आर अलपा, शोड भी एकवल तो दे एक्सलेरेशन आफ प्लैंग, पांच है एक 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 ऐग गी कि जितनी जगह पर नो नौ स्लिपिंग है उतनी जगह पर एक्वेशन का मतलब जो पॉइंट कॉंटेक्ट में हैं उनके सेम एक्सेलरेशन टैंजेंट की तरह पाने चाहिए अगर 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 नहीं सास्वजी कतरनाक तो है बहुत रोलिंग अगर अगर यह हो ही गया से अगर यह रोलिंग की तीन लेक्शर की सिरीज कटम होगी एक्शुली बदा इसके बाद आपको हम चोड़ देते हैं अब आप जैसे करना चाहूं अगर उसके बाद जो है पर पहले इसको तो क्लोस करें अगर यह बादेट जो है अगर इसके बादेट हैं क्यां तो क्मेट अगरुड़ चृट अगर करें ऑगर रहे इसके बादेट जगर टूपरेंग